आपके पोर्टफोलियो में HDFC bank का स्टॉक होना चाहिए या ICICI Bank का? HDFC bank ने पिछले पाँच साल में 35 परसेंट का रिटर्न दिया और ICICI Bank के share ने 178 परसेंट का रिटर्न दिया और nifty 50 के रिटर्न्स को देखो तो it is 93 percent in last five years यानी HDFC bank के share ने अंडर परफॉर्म किया है nifty 50 को और ICICI के share ने आउट परफॉर्म किया है और अल्फा रिटर्न्स दिए अपने इन्वेस्टर्स को। नमस्ते नमस्ते। मुझे पता है कि पैसा बचाना और इन्वेस्ट करना कोई खाने का खेल और इसलिए हम इससे दूर भागते, लेकिन अब नहीं। मैं हूँ brahmikapasi और मैं आपका हेल्प करूंगी फाइनेंसेस मैनेज करने, इन्वेस्टमेंट के लिए रिसर्च करने और अपने पैसे को बेटर वे में ग्रो करने में। तो अब बिल्कुल देर मत करिए, आज ही चैनल को सब्सक्राइब करिए और अपने फाइनेंशियल गेम को स्ट्रॉन्ग करें। आज के इस वीडियो में हम दोनों giant banks that is HDFC versus ICICI का एनालिसिस करेंगे कि कौन सा सही स्टॉक है अगले पाँच से दस साल के लिए। तो चलो शुरू करते हैं। HDFC bank operate करता है यूनिवर्सल बैंकिंग मॉडल, जो wide range of financial products and services offer करता है। इनका प्रेजेंस सिर्फ अर्बन सिटीज में नहीं है, बल्कि इन्होंने रूरल और सेमी अर्बन में भी अपना प्रेजेंस बनाया है। इनका बिजनेस वर्टिकल्स की बात करें तो ये corporate banking, retail banking, private banking, payments, commercial या एमएसएमई बैंकिंग, ये सारे सेगमेंट में ऑपरेट करते हैं। इनका स्ट्रॉन्ग फोकस है risk management, market positioning, employ culture, product diversification and digital initiatives पर। HDFC bank largest private bank है इंडिया में। अब चलते हैं ICICI Bank में। ICICI Bank का बिजनेस मॉडल सेंटर्ड है around having strong financial position and offering suitable banking solutions like retail banking, wholesale banking and treasury operations. ये केटर करते हैं retail, SME and corporate clients को। एज ऑफ 2024 HDFC का 8,192 ब्रांचेज है और 20,760 ATMs है और ICICI Bank के 6,371 ब्रांचेज है और 17,037 ATMs है। फन फैक्ट बताओ, इनके जितने ब्रांचेज और ATMs है उतना तो हमारे HDFC या ICICI Bank में पैसे भी नहीं होंगे। आपका बैंक बैलेंस कितने डिजिट का है? अब बात करते हैं दोनों बैंक्स के net interest margin के। पर ब्राह्मी, ये net interest margin होता क्या है? बैंक जो लोन देता है उस पर उनको इंटरेस्ट मिलता है और जो डिपॉजिट लेता है उस पर उनको इंटरेस्ट देना पड़ता है। तो net interest अमाउंट उनके पास कितना बचा after all debts and asset, उसको हम net interest margin बोलते हैं। अगर net interest margin ज़्यादा है that means bank ज़्यादा प्रॉफिट्स बना पा रही है, that is lending profitability रहा है। और सेकेंड वे में देखें तो हाई एनआईएम ये भी हो सकता है कि बैंक ने रिस्की बोरोवर्स को हाई रेट पर इंटरेस्ट दिया है जो कि रिस्की है। HDFC bank का एनआईएम फॉल हो रहा है जो कि थोड़ा कंसर्निंग है रिटेल इन्वेस्टर्स के लिए, और ICICI Bank का बढ़ते जा रहा है which is a green flag. अब ये देखो दोनों बैंक्स का डेट लेवल इतना हाई है, क्या हमें इनको अपने पोर्टफोलियो से दूर रखना चाहिए?
सोचो सोचो, बैंक्स का मेन काम ही है लोन देना और डिपॉजिट लेना, क्योंकि ये डिपॉजिट लेते हैं और लोन देते हैं तो इनका डेट टू इक्विटी हाई ही रहता है और इसीलिए हम बैंकिंग स्टॉक्स के लिए डेट टू इक्विटी नहीं देखते हैं। हम देखते हैं नेट एनपीए, कासा रेशियो और capital adequacy ratio. Net NPA यानी कंपनी ने जो लोन दिया है उसमें से कितने लोगों ने डिफॉल्ट करा है इन सिंपल लैंग्वेज। तो ये जितना कम होगा उतना अच्छा है, क्योंकि कम लोगों ने डिफॉल्ट किया है। दोनों बैंक का नेट एनपीए 0.5% से कम है, which is a good sign. CASA ratio भी दोनों बैंक का अच्छा है और capital adequacy ratio भी अच्छा है। दोनों बैंक्स का सेल्स और प्रॉफिट ग्रोथ भी अच्छा है। लुकिंग एट फाइनेंशियल्स ब्रो, दोनों ही बैंक अच्छा कर रही है। It's difficult to pick any one of them. अब आते हैं टेक्निकल चार्ट पे। First HDFC bank technically stock uptrend में है, बट कुछ मंथ से कंसोलिडेट कर रहा था। इंडिकेटर्स अभी पॉजिटिव सिग्नल दे रहे हैं, लॉन्ग टर्म के लिए ये अच्छा है। वीकली में भी इंडिकेटर्स अभी पॉजिटिव है। रिसर्च करो और इन्वेस्ट करो लॉन्ग टर्म के लिए। Second ICICI bank technically up trend में है और इंडिकेटर्स अभी नेगेटिव सिग्नल दे रहे हैं। आरएसआई ने ओवरबॉट जोन से यू टर्न मारा है। वीकली में भी इंडिकेटर्स नेगेटिव है, तो यहाँ से स्टॉक कंसोलिडेट या फॉल कर सकता है, which would be a buy on dip opportunity. दोनों बैंक्स इंडिया की सबसे बड़ी बैंक्स हैं और दोनों के फाइनेंशियल्स अच्छे हैं। I am bullish on both. आपके क्या व्यूज है HDFC Bank और ICICI पर? Do let me know in comments. Make sure आप आपके एंड पे रिसर्च करो, रिस्क मेजर करो और फिर इन्वेस्टमेंट डिसीजन लो। अगर आपको मेरा रिसर्च वैल्यूएबल लगा हो तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। अगर आपके कोई भी सजेशन या फीडबैक हो तो कमेंट में ज़रूर बताना। मिलते हैं अगले वीडियो में। Happy trading and happy investing.